मौनसुन की पहली बारिश के बाद गया के फल्गू नदी में पानी आने से करीब चार महिने बाद गया जी डैम की रोनक लोटाई है गौर तलबो की डैम के अधोरे काम को पूरा कराने के लिए डैम के निर्देश पर मार्च मेहने में यहां से पानी निकाल दिया गया था डैम के निचली सतह पर जम्य गाद को हटाने के लिए डैम से पानी निकाला गया था लेकिन पिछले कुछ दिनों से हो रहे लागातार बारिस के कारण फल्गू नदी में पानी आ चुकी है और अब यहां देश विदेश से आने वाले सरधालूं को तरपन करने में परिसानी नहीं होगी बता देंकि 2022 में गया के फल्गू नदी में रबर डेम का निर्मान कराया गया था ताकि सरधालूं को सालों भर पानी मिल सके और like के संख्या में सरधालू यहां पहुँचे थे और अपने पुरवजों का पिंड़ दान किये थे पिंडदान के दोरान पिंडदानी नदी में है पिंड़ को डाल देते थे जिस कारण नदी के निचल सतह में तक्रीबबन एक फुर्ट कगाद जम गई थी जिसके साफसफाई तथा नदी के दोनों और कंस्ट्रक्शन का काम कराने को लेकर मार्च महिने में गया जिला परसाशन के निर्देश पर नदी से पानी निकाल दिया गया था पानी परसाशन करते हैं ऐसे गुप्त गंगा सीत्या जी का साफ है पानी निकलता है चुकर यह मौंसुन के पहली बारिस से जिसकार नदी के पानी को रबर होगज में आस्टोर नहीं किया जा रहा है और दैम को खोल दिया गया है ताकि गंदा पानी निकल जाए गया से लोकल लिटिन के लिए कुंदन कुमार झाल झाल